फ्रेंड, मैं Vimal Agrawal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में यूपी स्टेट Pharmacy Council में जो फार्मासिस्ट का रजिस्ट्रेशन हुआ करता था, अब से पहले वो ऑफलाइन हुआ करता था, हमको वहाँ यूपी स्टेट Pharmacy Council में जाके रजिस्ट्रेशन करना पड़ता था। देन अभी कुछ समय से वो ऑनलाइन प्रोसेस के माध्यम से रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट हो गया है, जो कि काफ़ी ईजी है। वहाँ आपको जाने की ज़रूरत तो पड़-, पड़ने वाली है, ऐसा नहीं है कि आप यहीं से चीज़ों को कर दोगे, वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं होगी, बट ओनली वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाने की ज़रूरत होगी। बाकी का जो एप्लीकेशन का पूरा फॉर्मेट है वो आप यहीं से ऑनलाइन उसको फिलअप कर दोगे। जो उसका फीस का अमाउंट होता था वो भी आप ऑनलाइन माध्यम से ही यहाँ पर प्रोवाइड करा दोगे काउंसिल के लिए, यूपी स्टेट काउंसिल के लिए। देन वहाँ पर आपको अगर ज-, जाना होगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा, और उसके लिए भी आपको यहाँ पर एक पर्टिकुलर, अ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अपॉइंटमेंट डेट काउंसिल के द्वारा जारी किया जाएगा। उस डेट को आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पूरा प्रोसेस जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से आपको, अगर आप चाहते हैं यूपी स्टेट Pharmacy Council में as a registered pharmacist registration कराना, तो कौन सा प्रोसेस है और उस प्रोसेस को इस वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको गूगल ओपन करना है और गूगल में आपको टाइप करना है UPPC.in। जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आ जाएगी, जो कि आपको इस तरीके से दिखाई देने वाली है। यहाँ पर UPPC.in की वेबसाइट इस तरीके से दिखेगी। आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको नीचे की तरफ, अ, जाएंगे आप। वैसे देखो यहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन किया हुआ है, ऑनलाइन फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन। तो ये जो पूरी की पूरी वेबसाइट है ये न्यू क्रिएट हुई है। पहले वेबसाइट अलग हुआ करती थी, पहले हुआ करती थी UP Pharmacy Council dot O R G, ये वेबसाइट हुआ करती थी। अभी उन्होंने U P P C dot in website, अ, क-, में ट्रांसफ़र किया है उसको, और इस तरीके से वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इसको स्क्रॉल डाउन करते हुए जब आप नीचे की तरफ जाएंगे तो इस तरीके से इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर इसकी फैसिलिटीज़ बता दी हैं कि आप इस वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन जो प्रोसेस है इनके, वो कौन-कौन से प्रोसेस इस म-, वेबसाइट के माध्य-, माध्यम से कर सकते हैं, सारे ये प्रोसेस बताएं। इन पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक नहीं होगा क्योंकि आपको पहले लॉगिन क्रिएट करना होगा। आपको पहले इस वेबसाइट पर एक पोर्टल के माध्यम से आपको लॉगिन आईडी क्रिएट करनी होगी। तो आपको देखो नीचे जब आप आए हैं तो आपको लिखा हुआ दिख रहा है click here for online registration to valid above online services of council. तो जितनी भी ये सर्विसेज यहाँ पर दी हुई हैं, ये सर्विसेज जैसे request for pharmacist registration, request for renewal registration और फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन, ये सारी की सारी जो प्रोसेस दी हुई हैं, सर्विसेज दी हुई हैं, इन पर आप जब भी क्लिक कर पाएंगे या इनके लिए आप जब भी एलिजिबल होंगे इनको अप्लाई करने के लिए, जब आप क्या कर लेंगे, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। तो आपको click here for online registration पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा और इसमें यहाँ पर दिया हुआ है रजिस्ट्रेशन फॉर न्यू यूज़र्स, तो आप न्यू यूज़र्स हैं तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा और इस रजिस्ट्रेशन के माध्यम से एक लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट होगा, जिससे आप यहाँ पर लिखा हुआ है click here to login, click here to login पर क्लिक करेंगे तो आप इसके डैशबोर्ड ओपन कर पाएंगे, आपका जो पर्सनल डैशबोर्ड होगा उसको आप ओपन कर पाएंगे और जो प्रोसेस है उनके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। तो सिंपल आपको क्या करना है, आप एज ए फार्मासिस्ट अपने आप को रजिस्टर्ड करना चाहते हैं यूपी स्टेट Pharmacy Council में, आपको यहाँ डिटेल्स फिल कर देनी है। ये टाइटल आपको middle name, first name, last name, email, email ID and phone number, ये जो, जो भी आप इसमें डिटेल्स फिल करेंगे वो करेक्ट डिटेल्स होनी चाहिए, उसमें मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। बहुत केयरफुली आपको इसमें चीज़ें मेंशन करनी है, स्पेलिंग मिस्टेक तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। आपको मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर आपके पास में प्रेजेंट में है वही मोबाइल नंबर आपको इसमें नोट करना है, क्योंकि जब आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी क्रिएट होगा जो कि आपकी ईमेल के साथ साथ आपके मोबाइल नंबर पर भी आएगा और उसको आप जब ओटीपी को यहाँ मेंशन करोगे तो ही ये आगे प्रोसीड कर पाएगा। तो जैसे ही आपके पास ओटीपी आएगा, जैसे ही रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे आप इन डिटेल्स को फिल करके ओटीपी आते ही आपको ओटीपी को, अ, यहाँ पर मेंशन करना है और आगे प्रोसीड कर देना है। तो आपको इस पेज के माध्यम से लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। नोट कर लेना है आपको अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड, और आपको क्लिक here to login पर क्लिक करते हुए वहां पर फिल कर लेना है लॉगिन आईडी और पासवर्ड। जैसे ही आप लॉगिन आईडी पासवर्ड को फिल कर लेते हैं तो इस तरीके का डैशबोर्ड आपके स्क्रीन पर खुल के आ जाएगा। मीन्स यहाँ पर जो भी ऑनलाइन सर्विसेज हैं UP State Pharmacy Council की तरफ से वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। और अभी आप इन सर्विसेज पर क्लिक करने के लिए एलिजिबल हो चुके हैं क्योंकि आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन अपना कंप्लीट कर लिया है और आप अब इस पेज पर लॉगिन के थ्रू आप इस पेज पर आए हैं तो आप एलिजिबल हैं अब इन सर्विसेज के लिए अप्लाई करने के लिए। तो हमको अगर आपको क्या करना है, आपने आपको यहाँ पर बता रहा है रिक्वेस्ट फॉर फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन, तो आपने डिप्लोमा इन फार्मेसी किया है या बैचलर इन फार्मेसी किया है, तो डिप्लोमा इन फार्मेसी किया है या बैचलर इन फार्मेसी किया है और आप UP State Pharmacy Council में as a registered pharmacist registration करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, रिक्वेस्ट फॉर फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो सेकेंड पेज ओपन होगा वो आपको इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, apply for registration of pharmacist, document required And view registration application status. तो सबसे पहले आपको एडवाइस रहेगी, सबसे पहले आप क्लिक करेंगे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड पर, और डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड पर इसलिए क्लिक करने के लिए आपसे बोला जा रहा है क्योंकि इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपको इस फॉर्म को अप्लाई करते समय किस किस डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहने वाली है, जिससे आप पहले से ही प्रिपेयर रहेंगे और उन डॉक्यूमेंट्स को निकाल के रखेंगे। अब ये डिपेंड करेगा कि वो किस फॉर्मेट में आपसे डॉक्यूमेंट्स को मांग रहा है, पीडीएफ में मांग रहा है या जेपीजी फाइल में मांग रहा है। वो आपको जैसे ही आप डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड्स पर क्लिक करेंगे वो बता देगा आपको कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए और किस-किस फॉर्मेट में चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अगर पहले से आप कंप्लीट करके रखेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा जब आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो apply for registration of pharmacist पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आप ये ये पेज ओपन हो जाएगा और इसमें सबसे पहले आपसे बोल रहा है यहाँ पर, जैसे ही आपने apply for registration a pharmacist पर क्लिक किया है तो बोल रहा है Are you already registered as a pharmacist in Pharmacy Council of State other than UP? ये बता रहा है, ये पूछ रहा है कि आप यूपी में रजिस्ट्रेशन करने तो जा रहे हैं, बट ऐसा न, ऐसा ना हो कि आप किसी अदर फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन तो नहीं है आपका। कहने का मतलब ये है अगर आप यूपी स्टेट में फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं तो किसी अदर फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन आपका नहीं होना चाहिए। और आप यहाँ पर नो सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि आप न्यू रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं एज ए फार्मासिस्ट। नो करते हुए आप आगे बढ़ जाएंगे और इस तरीके से एक न्यू पेज ओपन होगा और इसमें आपकी बेसिक डिटेल्स यहाँ पर आपको मेंशन करनी होंगी, जिनमें से आपका टाइटल, नेम का title, application first name, middle name और लास्ट नेम आपको पहले से फिलअप यहाँ पर हो रखा होगा, क्योंकि आपने जब लॉगिन आईडी क्रिएट की थी तो यहाँ पर चीज़ें मेंशन की हुई थी, इसलिए आपसे बोला जा रहा है कि कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वन टाइम जो भी आप मेंशन कर दोगे फिर वो वही मेंशन हो जाएगा। तो लॉगिन आईडी जब क्रिएट करते समय बहुत केयरफुली ध्यान रखते हुए आपको नेम को मेंशन करना है। तो आगे ये बेसिक डिटेल्स आपको बहुत ईजीली फिल कर लेनी है, जेंडर फिल कर लेना है, date of birth, place of birth, father name, अगर आप ये सारी डिटेल्स रिजिल ये सारी डिटेल्स फिल करके आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको और भी डिटेल्स यहाँ पर दी हुई है, जैसे कि कैटेगरी, आधार नंबर, हाँ, और यहाँ पर ये सारी बेसिक डिटेल्स आपको फिल करते हुए, प्रॉपर तरीके से फिल करते हुए आपको नीचे जैसे स्क्रॉल डाउन करते जाओगे, प्रॉपर डिटेल फिल करते जाओगे तो सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन होगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही वो सेव हो जाएगी बेसिक डिटेल्स और आगे की विंडो ओपन हो जाएगी जो कि आपको इस तरीके से दिखाई देने वाली है। इसमें आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको मेंशन करनी है। आपकी हाई स्कूल में जिस कॉलेज से, स्कूल से आपने हाई स्कूल किया उसका नेम आपको यहाँ मेंशन करना है। उसके बाद में कोर्स स्टार्टेड इन ईयर, कौन से ईयर में आपने ये कोर्स की स्टार्टिंग की थी और एंड ये कब हुआ था, तो वो सारी की सारी डिटेल्स आपको हाँ यहाँ मेंशन करनी है। मैक्सिमम मार्क्स कितने थे और ऑब्टेन कितने प्राप्त किया आपने और उसकी परसेंटेज क्या रही, तो ये सारी डिटेल्स, हाई स्कूल की डिटेल्स, इंटरमीडिएट की डिटेल्स, और अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आपको डिप्लोमा की डिटेल्स भी यहाँ पर इसी तरीके से मेंशन करनी होंगी। और डिप्लोमा के साथ साथ आपके पास में अगर बैचलर इन फार्मेसी भी है तो बैचलर इन फार्मेसी की भी डिटेल्स इसी तरीके से मेंशन करनी होंगी। तो जो जो क्वालिफिकेशन आपके पास में है वो यहाँ पर आप इस तरीके से मेंशन कर सकते हैं। अगर आगे हम बात कर लें तो आगे जैसे आप इसको फिलअप कर दोगे, फिलअप करने के बाद में स्क्रॉल डाउन करोगे तो स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करते समय आपको यहाँ पर ये चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी, details of last degree obtained. तो यहाँ पर ये डिटेल्स मांग रहा है last degree, last degree obtain, हाँ डिग्री ऑब्टेन रोल नंबर, तो उसका ये आपसे मेंशन कर रहा है कि आपने बैचलर किया है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करें कि लास्ट डिग्री आपकी क्या रही है, बैचलर रही है। बैचलर के बाद आपसे रोल नंबर के लिए भी बोल रहा है कि रोल नंबर कौन सा रहने वाला है, तो रोल नंबर भी आपको मेंशन करना है बैचलर डिग्री का। उसके बाद में कॉलेज और इंस्टीट्यूट का नेम भी यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा कि कौन से कॉलेज से और कौन से इंस्टीट्यूट ने, इंस्टीट्यूट से आपने बैचलर डिग्री की हुई है, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, ये सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन करनी होंगी। उसके बाद में इंटर्नशिप डिटेल्स भी यहाँ पर आपको मेंशन करनी होंगी। ये इंटर्नशिप या जो फार्मासिस्ट की जो ट्रेनिंग होती है, थ्री मंथ की जो ट्रेनिंग होती है फार्मासिस्ट की, वो फार्मासिस्ट की ट्रेनिंग मैंडेटरी बोलो या कंपलसरी होती है डिप्लोमा के लिए। हाँ, जिन्होंने डी फार्मा किया हुआ है, डी फार्मा किया है, उनके लिए हॉस्पिटल से आपको इंटर्नशिप करना थ्री मंथ की मैंडेटरी होता है। तो यहाँ पर अब उसकी डिटेल्स आपसे मांग रहा है, जैसे कि हॉस्पिटल का यहाँ पर नेम मांग रहा है, ये ये आपसे बोल रहा है कि हॉस्पिटल एंड ऑर्गेनाइजेशन जिससे आपने ट्रेनिंग की है थ्री मंथ की, उसका नेम, उसका एड्रेस, स्टेट, उसका डिस्ट्रिक्ट और कब से कब तक की है, फ्रॉम then to till, कब से कब तक की है, ये आपको फिल करने के बाद में आपको नेक्स्ट, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करके आप आगे प्रोसीड कर जाओगे और आपको इस तरीके से एक नया पेज देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा होगा। अब यहाँ पर आपको सारे अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। अब उन डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या चीज़ें रहने वाली हैं यहाँ मेंशन किया हुआ है। सबसे पहले तो आपको अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करना होगा, जो कि जेपीजी फाइल में होना मैंडेटरी है, और उसका जो साइज़ है ना वो केबी में होना चाहिए, 350 केबी में अगर होगा तो वो यहाँ इजीली अपलोड हो जाएगा। उसके बाद में सिग्नेचर भी जेपीजी फाइल में होना चाहिए, और उसका जो मैक्सिमम साइज़ होगा वो 120 केबी में अगर होगा तो यहाँ ईजिली वो भी अपलोड हो जाएगा। उसके बाद में हाई स्कूल की मार्कशीट, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, इंटरमीडिएट की मार्कशीट, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट, ये और भी डॉक्यूमेंट्स हैं, बट उससे पहले पढ़ लेते हैं कि इससे जो नीचे दिए हुए हैं ना, सेकंड नंबर से जो नीचे के डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं, जो थर्ड फोर्थ फिफ्थ नंबर के जो डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं, इनको यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है इन्होंने कि ये जो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए ये पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए। अब से पहले जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर थे ये तो जेपीजी फॉर्मेट में थे, बट ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो थर्ड फोर्थ फिफ्थ पॉइंट के, ये पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए और इनका भी साइज़ जो होना चाहिए वो मैक्सिमम वन एम जी होना, वन एम बी होना चाहिए, वन एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर वन एम बी से ज़्यादा होता है तो फिर ये अपलोड नहीं होंगे, वन एम बी और उससे कम ही होना चाहिए। तो अगर इस तरीके से आप पीडीएफ प्रिपेयर करके अपलोड करते जाएंगे तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड होते जाएंगे। ये फोर्थ पॉइंट, फिफ्थ, सिक्स्थ, ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। D pharma marksheet, D pharma certificate, फिर आप, आपके पास में बैचलर है तो B pharmacy marksheet, B pharmacy certificate, ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं। अपलोड करने के बाद में, और जहाँ तक कि देखो आपको यहाँ दिख रहा होगा, क्लियर से नहीं दिख रहा है, थर्टीन पॉइंट पर, हाँ थर्टीन पॉइंट पर इंटर्नशिप सर्टिफिकेट भी यहाँ पर दिया है। आपके पास में इंटर्नशिप सर्टिफिकेट होगा, वो भी आपको अपलोड करना है पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट करके, उसका भी साइज मैक्सिमम वन एम बी होना चाहिए या उससे कम होना चाहिए। उसके बाद में आपको डोमिसाइल भी यहाँ पर अपलोड करना है, डोमिसाइल ऑफ यूपी सर्टिफिकेट, हाँ यूपी सर्टिफिकेट से या यूपी स्टेट से जारी किया हुआ डोमिसाइल भी आपको अपलोड करना है। बट कौन से केस में करना है, if you have complete D pharma या B pharma from state other than UP. अगर आपने बी फार्मेसी या डी फार्मेसी यूपी से किसी अदर स्टेट से की है, यूपी से ना करके किसी दूसरे स्टेट से की है, तो फिर आपको यहाँ पर यूपी का अपना डोमिसाइल देना मैंडेटरी है। उसको भी आपको पीडीएफ में कन्वर्ट करना होगा और वही वन एमबी से उसका साइज़ रखना होगा, उतना या उससे कम, और वो भी आपको अपलोड करना है। उसी तरीके से आपको यहाँ पर आधार कार्ड भी अपलोड करना है। तो आधार कार्ड यहाँ पर आपको अपलोड करना है। आधार कार्ड की यहाँ डिटेल्स बताई गई हैं। Scan copy of valid ID proof, हाँ आधार कार्ड आपको स्कैन करते हुए यहाँ पर अपलोड करना है और उसका जो मैक्सिमम फाइल का साइज़ होना चाहिए वो 200 केबी होना चाहिए और वो पीडीएफ फॉर्मेट में नहीं होना चाहिए, वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो यहाँ पर ये मेंशन किया हुआ है, चूज़ फाइल करेंगे और आप इनको अपलोड करते हुए जाएंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने के बाद में फिर आपको लास्ट यहाँ पर अपलोड करना है डिक्लेरेशन एफिडेविट। डिक्लेरेशन एफिडेविट भी आपको मैक्सिमम वन एम बी में अपलोड करना है और वो भी पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। तो ये डिक्लेरेशन एफिडेविट आपको क्रिएट कराना है। आप किसी लॉयर या किसी कोर्ट वगैरह, कचहरी वगैरह जाके आप इसको क्रिएट करा सकते हैं और उसमें यही सारी चीज़ें मेंशन करानी है आपको। ये एफिडेविट एक क्रिएट होगा वहाँ पर कि आपके द्वारा दी गई यूपी स्टेट फार्मेसी काउंसिल को आपके द्वारा दी गई कौन से रजिस्ट्रेशन करते समय, हाँ न्यू फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन करते समय UP pharmacy state pharmacy council को आपके द्वारा दी गई सारी डिटेल्स गलत नहीं है, जो भी डिटेल्स दी हैं आपने ठीक दी हैं, अन्यथा अगर वो गलत होती हैं तो उसका कैंसिल होना वो यूपी स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहेगी, वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। तो ये सारी डिटेल्स का एक एफिडेविट बन के वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। और देखो यहाँ कितना अच्छे से इन्होंने बताया कि सैंपल एफिडेविट, हाँ जैसे ही आप सैंपल एफिडेविट पर क्लिक करोगे तो एक सैंपल भी क्रिएट होके वहाँ आ जाएगा कि किस तरीके से आपको एफिडेविट क्रिएट कराना है या बनवाना है। तो वो सैंपल को आप डाउनलोड कर लीजिएगा या उसकी पिक्चर क्लिक कर लीजिएगा और उस फॉर्मेट में या उस तरीके से आप एफिडेविट क्रिएट करा सकते हो, बनवा सकते हो, उसके बाद यहाँ अपलोड कर सकते हो। उसके बाद लास्ट जो पॉइंट है इसमें वो क्या करना होगा आपको, ये जो राइट इस पर जो क्लिक दिया है, ये जो स्क्वायर का कॉलम दिया है, इस पर आपको आ, क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही राइट राइट टिक हो जाएगा इस पर और उसके बाद में सेव पर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो आप ये सारी डिटेल्स आपकी सेव हो जाएंगी और आपके सामने जो पेज ओपन होके आएगा वो इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। बेसिकली ये यहाँ पर सारा प्रोसेस बता रहा है कि क्या-क्या प्रोसेस होता है इस फॉर्म को सबमिट करने के बाद। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, अब ये सबमिट कर दिया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का स्टेटस रहता है, क्वालिफिकेशन कंफर्मेशन रहता है, एप्लीकेशन अप्रूव्ड होता है, फिर उसके बाद में रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट करते हैं ये, और उसके बाद जो सर्टिफिकेट्स होता है आपका एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट का जो सर्टिफिकेट होता है उसको ये डिस्पैच करते हैं। तो यहाँ पर ये सारी डिटेल्स आपको शो होती रहेंगी। ये एक तरीके का स्टेटस है, ये आप चेक करेंगे ना। सबसे पहली वीडियो में स्टार्टिंग में ही हमने तीन जो पॉइंट बताए थे, पहला पॉइंट बताया था कि आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो इस पर क्लिक करें, then documents क्या क्या आपको रिक्वायर्ड रहेंगे तो इस पर क्लिक करें, और तीसरा पॉइंट जो बताया था कि अगर आपको स्टेटस चेक करना है तो इस पर क्लिक करें। तो वही जब आप स्टेटस चेक करेंगे तो ये एक तरीके का स्टेटस है, ये स्टेटस आपको बताता रहेगा, जो जो आपके डॉक्यूमेंट्स या जो जो प्रोसेस है ना वो कंप्लीट होते जाएंगे और यहाँ पर राइट टिक क्लियर होता जाएगा। उसका भी सैंपल हम आपको दिखा देंगे, बता देंगे किस तरीके से ये रहने वाला होता है। और देखो अगर एप्लीकेशन या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करते समय अगर उनको कोई भी गलतियाँ लगती हैं, कोई भी क्वेरी लगती हैं, तो वो आपको यहाँ पर मेंशन कर देंगे, आपको यहाँ, यहाँ वो क्वेरी मेंशन हो जाएंगी। जैसे अगर उनको लगा कि आपने जो मार्कशीट अपलोड की है diploma in pharmacy first year की वो क्लियर नहीं है, ठीक नहीं है, तो वो आपको यहाँ एक क्वेरी क्रिएट कर देंगे और आपको फिर सेकंड टाइम दोबारा से यहाँ चूज फाइल करके और मार्कशीट को प्रॉपर और अच्छे से अपलोड करके फिर आपको यहाँ पर क्या करना होगा, क्वेरी को राइज करना होगा या फिर यहाँ पर सबमिट करना होगा। तो उस तरीके से ये चीज़ें रहने वाली हैं। और बेसिकली हम इसके बारे में आपसे बात कर रहे थे कि ये जो प्रोसेस होते हैं ना, ये हम स्टेटस चेक करते हैं, ये प्रोसेस हमको देखने के लिए मिलते हैं। तो चलो इसका एक सैंपल मैं लास्ट में आपको बता दूंगा किस तरीके से ये आपको देखने के लिए मिलेगा। बाकी का हमने पहला स्टेप क्लियर कर लिया है, एप्लीकेशन फॉर्म एंड सबमिटेड, ये हमारा सबमिट हो गया है प्रॉपर तरीके से, सारी डिटेल्स जा चुकी हैं। उसके बाद में हमें क्या करना होगा, application fees, application fees and payment करना होगा। तो एप्लीकेशन फ़ीस पर क्लिक करेंगे आप, एप्लीकेशन फ़ीस सबमिट कर पाएंगे, उसकी भी रिसीविंग वगैरह आपके पास में uh, मिल जाएगी आपको प्रिंट आउट होके।
उसके बाद में नेक्स्ट जो पॉइंट है अपॉइंटमेंट फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो अपॉइंटमेंट फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर जब आप क्लिक करेंगे एक स्लॉट ओपन हो जाएगा और उस स्लॉट में जो कैलेंडर के अकॉर्डिंग आपको डेट मेंशन की हुई होंगी, दी हुई होंगी कि आपको कौन से डेट में अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं। अगर वो डेट उनके पास में आ, खाली होगी या उस डेट को वहाँ पर अगर वो आपको देना चाहेंगे तो वहाँ ऑप्शन रहेंगे जो डेट आप लेना चाहते हो और वो डेट उनके पास में अगर खाली है तो वो आपको उसी डेट का अपॉइंटमेंट दे देंगे, नहीं तो वहाँ पर और भी बहुत सारी खाली डेट्स रहेंगी, उनमें से आप कोई भी डेट चूज़ कर सकते हो और उसी समय आपको यहाँ पर अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। उसमें समय भी होता है, उसमें तीन अलग अलग समय होते हैं, मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग। इन तीन समय का अपना अलग अलग उसमें डेट वाइज समय के अकॉर्डिंग वहाँ दिया हुआ होता है। तो डेट और जो टाइम है वो आप अपना चूज़ करते हुए उस डेट को आपको डॉक्यूमेंट्स को लेके जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपने वहाँ सबमिट किए हैं इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में, वो सारे के सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके आपको स्टेट Pharmacy Council में जाना होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो ये जो पोर्शन यहाँ बता रहा था ना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये उसी समय क्लियर होगा जब वहाँ जाएंगे, डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर राइट टिक आ जाएगा। इसको हम बताएंगे अभी। तो अगर आगे हम देखें तो जो हम बताना चाह रहे थे आपको कि ये जो स्टेटस आप चेक करते हैं या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाते हैं तो किस तरीके से वहाँ देखने के लिए मिलेगा। देखो यहाँ आपको क्लियर हो रहा होगा, ये किसी स्टूडेंट ने फिलअप किया था, उससे ये लिया गया है, उसका स्क्रीनशॉट है ये। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप जब जाएंगे और आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर लिए जाएंगे, प्रॉपर तरीके से वेरीफाई कर लिए जाएंगे, तो अगर उनको कोई भी क्वेरी लगेगी तो साथ के साथ वहीं राइज करेंगे, क्वेरी को राइज करेंगे। देखो इनके साथ में कोई ना कोई क्वेरी रही है, वहाँ पर बता रहा है first year marksheet and provisional certificate are not found. तो जब इन्होंने या इस स्टूडेंट ने जब ये फॉर्म अप्लाई किया था तो इसने ये दोनों ही डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किए होंगे, ना तो फर्स्ट ईयर की मार्कशीट अपलोड की होगी इसने और न ही प्रोविजनल सर्टिफिकेट अपलोड किया होगा। तो इन्होंने क्वेरी राइज की वहाँ पर जब ये डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा रहा था तो, और इनसे बोला कि ये डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करो, अपलोड करने के बाद ही हम यहाँ से आपके सारे डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेंगे। इसने ये क्वेरी उनके थ्रू क्वेरी राइज हुई और इसने जो फुलफिल की, जो भी क्वेरी थी वो फुलफिल की, डॉक्यूमेंट अपलोड किए और उन्होंने यहाँ पर वेरीफाई कंप्लीट कर दिया। जैसे ही वो वेरीफाई कंप्लीट किए तो इसका जो स्टेटस है वो एक्सेप्टेड दिखाने लगा। सिंपल, आप भी चेक कर सकते हैं, अपना जो स्टेटस है ना वो चेक कर सकते हैं और वहाँ पर भी इसी तरीके से आपका भी एक्सेप्टेड दिखाएगा अगर वेरीफाई कर देते हैं तो वो उस समय। उसके बाद में क्वालिफिकेशन कंफर्मेशन, जो क्वालिफिकेशन है आपकी डिप्लोमा इन फार्मेसी और बैचलर बैचलर इन फार्मेसी, वो भी आपका कंफर्म दिखाने लगेगा, क्योंकि वहाँ पर ये भी वेरीफाई कर लेते हैं वो कि हाँ इसने डिप्लोमा या ये किया हुआ है डॉक्यूमेंट्स को देखते हुए। उसके बाद में एप्लीकेशन अप्रूव्ड, और वो पूरी तरीके से एप्लीकेशन को प्रॉपर तरीके से वेरीफाई कर लेंगे ना, सारी चीज़ें अच्छे से देख लेंगे, तो फिर आपको ये एप्लीकेशन अप्रूव्ड भी दिखाने लगेगा। इनमें से जो एक प्रोसेस है वो वहाँ पर ही आपका कंप्लीट दिखाने लगेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वो वहीं पर दिखाने लगेगा। तो उसके बाद में और प्रोसेस धीमे धीमे जितने डेज़ कंप्लीट होते जाएंगे, निकलते जाएंगे और भी स्टेटस ये कंप्लीट होते जाएंगे। तो यहाँ पर अगर फोर्थ स्टेटस की बात कर लें यहाँ पर, तो रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट, जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म अप्रूव्ड होगा तो जैसे डेज़ निकलते जाएंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी जनरेट हो जाएगा और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भी मेंशन हो जाएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर भी दिखाने लगेगा आपका। यहाँ पर ये चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी, ये भी एक्सेप्टेड लिखा आएगा यहाँ। उसके बाद में जिस दिन ये आपका जो फार्मासिस्ट का जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है उसको जिस दिन डिस्पैच कर देंगे उसकी डेट और वो भी यहाँ पर राइट टिक दिखाते हुए एक्सेप्टेड लिखा आएगा, जिससे आपको पता पता चल जाएगा कि आपका जो भी फार्मासिस्ट का रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट है वो state pharmacy council of UP से डिस्पैच कर दिया गया है और वो आप तक कुछ समय में पहुंच जाएगा। तो ये प्रोसेस काफ़ी इजी कर दिया है इन्होंने। वहाँ जाके काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती थी स्टूडेंट को, बट अभी ये प्रॉब्लम्स नहीं होने वाली है। ओनली आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वहाँ पर जाएंगे, वो भी यहीं से आपको डेट मेंशन कर लेनी है या चूज़ कर लेनी है कि कौन सी डेट आप सेलेक्ट करना चाह रहे हैं और कौन सा समय आप सेलेक्ट करना चाह रहे हैं। वहाँ आप जाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराएंगे। वेरीफाई कराने के बाद में और आप क्लियर अपना जो लॉगिन आपने क्रिएट किया था उसको लॉगिन को आप ओपन करते हुए और आप यहाँ अपना स्टेटस क्लियर देखते रहेंगे कि कब आपको आ, कौन सा स्टेटस क्लियर हो रहा है। तो आपको चीज़ें यहीं मोबाइल पर या अपने लैपटॉप पर उस लॉगिन आईडी के माध्यम से पता चलती रहेंगी। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए। Thank you for watching.